हाल ही में उत्तराखंड के चमोली डिजास्टर के दौरान चर्चा में आए glacier शब्द के बारे में आज हम बात करेंगे कि glacier क्या होते हैं। बिल्कुल सीधी भाषा में जाने तो glacier एक बर्फ का बना हुआ पहाड़ है। इसे हिमानी या हिमनद भी कहा जाता है। ये कई किलोमीटर लंबे और हजारों साल पुराने भी होते हैं। कई साल की लगातार हुई बर्फबारी से ये बनते हैं। ये पृथ्वी के लगभग 10% भाग में हैं। ये धीरे-धीरे नदियों के रूप में बहते हैं। We can say that a glacier is an extremely large mass of ice which moves very slowly, often down a mountain valley. Importance of glacier. Glacier मीठे पानी का बड़ा सोर्स है और कई नदियां पानी के लिए glacier पर डिपेंड करती हैं। यह पृथ्वी और महासागर को भी प्रोटेक्ट करता है। ये एक्स्ट्रा हीट को एब्जॉर्ब करते हैं और पृथ्वी को ठंडा रखने में मदद करते हैं। इसके मेल्ट होने पर जो पानी कलेक्ट होता है उससे इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस की जाती है। तो आज हमने जाना कि glacier क्या होते हैं और glacier की इम्पोर्टेंस क्या है। इसके नेक्स्ट पार्ट में हम बात करेंगे इंडिया के इम्पोर्टेंट ग्लेशियर्स के बारे में। आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल Dil Ki Chaabi को सब्सक्राइब करना ना भूलें।